हेलो फ्रेंड्स, आज हम लोग बात करने वाले हैं एक बहुत ही इम्पॉर्टेंट initiative जिसका नाम है प्रयास, और इस initiative को लाया गया है हमारी टीम perfection IAS के द्वारा। दोस्तों, जैसा कि आप सभी को पता होगा कि bpsc 67th prelims का एग्जाम 30 अप्रैल को निर्धारित किया गया है। ऐसी स्थिति में सबसे महत्वपूर्ण कार्य क्या बच जाता है? जिन अभ्यर्थियों ने लगातार कई वर्षों से लगनशीलता के साथ मेहनत से तैयारी की है, उनके लिए सबसे महत्वपूर्ण चीज़ ये रहता है कि वो लगातार अभ्यास करें, उचित प्रश्नों को सॉल्व करें, अच्छे प्रश्नों को सॉल्व करें और रिवीजन लगातार करते रहें। इसी कड़ी में हमारा ये initiative मुझे पूरा विश्वास है कि आप सभी के लिए काफ़ी मददगार साबित होने वाला है। तो चलिए बात करते हैं prayas initiative के बारे में। सबसे पहली बात यह है कि ये जो initiative है ये सिक्सटी सेवेंथ bpsc prelims के लिए है, जो कि 30 अप्रैल 2020 को निर्धारित है, और हमारा यह एक प्रयास है जो कि आपको सफलता की ओर ले जाएगा, ऐसा मेरा और हमारी टीम का पूरा विश्वास है। सबसे पहली बात यह है कि इस initiative में क्या है। इस initiative के अंदर हम लोग टोटल 6 मॉक टेस्ट, यहां पर आप देख पा रहे होंगे, टोटल 6 मॉक टेस्ट प्रोवाइड करा रहे हैं। और आप सभी को एक बात बता दूं कि ये मॉक टेस्ट बिल्कुल भी फ्री ऑफ कॉस्ट है, बिल्कुल भी फ्री ऑफ कॉस्ट, कोई भी हिडन चार्जेस नहीं है। और 6 मॉक टेस्ट, मॉक टेस्ट का अर्थ क्या होता है? मॉक टेस्ट का अर्थ होता है एक ऐसा पेपर जो कि बिल्कुल मेन एग्जाम के पेपर की तरह होता है। इसी कड़ी में हमने 6 टेस्ट का एक, अ, सीरीज लॉन्च करा है जो कि सभी अभ्यर्थियों के लिए निःशुल्क है। इसमें इस मॉक टेस्ट के अंदर जो कंपोजिशन बीपीएससी का होता है सेम उसी कंपोजिशन के साथ हम लोग इन प्रश्नों को लेकर आएंगे। इसके साथ ही स्टैंडर्ड ऑफ क्वेश्चन जो होगा वो भी बिल्कुल वही होगा जो कि बीपीएससी के एग्जाम के अंदर होता है। इसलिए मैं आप सभी अभ्यर्थियों से, सभी छात्रों से ये गुजारिश करूंगा कि आप लोग ज़्यादा से ज़्यादा संख्या में इस पेपर को सॉल्व करने का प्रयास करें। और देखिए होता क्या है कि जब ज़्यादा संख्या में अभ्यर्थी पेपर को देंगे तो ऐसी स्थिति में आप अपने रैंक्स को देख पाएंगे कि आप अभी कहाँ पे स्टैंड कर रहे हैं, क्योंकि अभी भी एम्पल अमाउंट ऑफ टाइम बचा हुआ है। अगर आपको एक वीक एरियाज पता चल जाए कि हाँ इस स्पेसिफिक एरिया में कुछ प्रॉब्लम है, तो आप उसके अंदर इंप्रूवमेंट कर पाएंगे। तो ये initiative ये बहुत ही महत्वपूर्ण होने वाला है हमारे सभी छात्र जो हमारे यहाँ इनरोल्ड हैं और कोई भी ऐसा छात्र जो कि हमारे यहाँ इनरोल्ड है या नहीं है उसको इस टेस्ट पेपर को दे सकता है। एक कंपटीशन का माहौल, बीपीएससी के एग्जाम के पहले एक ऐसे कंपटीशन के माहौल को जनरेट करना इस initiative का उद्देश्य है जो कि आपके कॉन्फिडेंस को बूस्ट करेगा और आप अपने आप को स्वयं को देख पाएंगे कि आप इस पूरी सीरीज में कहां पर, इस पूरे कंपटीशन में कहां पर खड़े हैं।
ठीक है, कुछ और बातें करते हैं कि ये जो टेस्ट पेपर होगा, ये टेस्ट पेपर ऑनलाइन और ऑफलाइन दोनों मोड में अवेलेबल है। लेकिन अभ्यर्थियों, मैं आप सभी से यह कहना चाहूँगा कि आप सभी लोग ज़्यादा से ज़्यादा कोशिश करें कि ऑफलाइन सेंटर्स में टेस्ट दें। अभी हमने तीन जगहों पे सेंटर्स रखे हैं और आप लोगों का जैसा ये आता है, आप लोग का जैसा आप लोग जितना इसमें के अंदर जुड़ते हैं, आप लोग जितना बोलते हैं, उसके अकॉर्डिंग हम लोग और भी नए सेंटर्स को ओपन कर सकते हैं। अभी मैं बता दूं कि तीन सेंटर्स कहाँ कहाँ पे है। तो पहला तो पटना के अंदर है ही, आपको पता होगा बोरिंग रोड के पास पटना के अंदर सेंटर है। दूसरा गया के अंदर एक सेंटर है हमारा, ठीक है, और थर्ड जो है वो मुजफ्फरपुर के अंदर एक सेंटर है। तो तीन इंपॉर्टेंट सिटीज़ के अंदर सेंटर है। आप कहीं भी किसी भी सेंटर्स पे जो आपके घर के नज़दीक हो, आप उस सेंटर्स में आकर टेस्ट पेपर दे सकते हैं। और आप लोग जैसा बोलेंगे उसके अकॉर्डिंग हम लोग आगे भी देखेंगे कि और भी कौन से सेंटर्स को हम लोग अरेंज कर पाते हैं। मैं बस यही चाहूँगा कि आप लोग अधिक से अधिक संख्या में आए और टेस्ट पेपर देखें, पूरे डेडिकेशन के साथ, पूरे डिटर्मिनेशन के साथ टेस्ट पेपर को लिखें और बिल्कुल इस तरीके से टेस्ट पेपर को लिखें, इस तरीके से टेस्ट दें कि जब आप एग्ज़ाम देने जाएँ तो आपको ऐसा लगे कि आप टेस्ट दे रहे हैं लगातार, आपको कोई एक्स्ट्रा प्रेशर फील ना हो, आपको टाइम मैनेजमेंट में कोई प्रॉब्लम ना हो। ऐसा अक्सर देखा जाता है कि कई सारे ऐसे छात्र हैं, हमारे भी ऐसे छात्र हुए हैं जो कि पिछले कई बार के एग्ज़ाम्स में दो मार्क्स, तीन मार्क्स, पाँच मार्क्स से वो सफल होने से वंचित रह जाते हैं। उन अभ्यर्थियों से मैं विशेष रूप से यह बोलना चाहूँगा कि आप लोग बिल्कुल, क्योंकि ऐसा नहीं है कि आपने पढ़ा नहीं है, आपने बहुत अच्छा पढ़ा है, आपने रिवीजन भी बहुत अच्छा करा है, लेकिन क्या होता है कि कोई एक स्पेसिफिक दिन क्या होता है वो उतना बेहतर नहीं हो पाता है। आप अपने आप को उस तरीके से तैयार नहीं कर पाते हैं उस दिन के लिए, उस दिन का मैनेजमेंट ये थोड़ा बहुत मैटर कर जाता है। तो अगर आप लगातार कोशिश करते रहें, उस पूरे माहौल को लगातार साथ देखते रहें, उस पूरे माहौल में लगातार अगर आप कार्य करते रहें तो निश्चित रूप से आप अगले एग्जाम्स को क्रैक कर पाएंगे। ठीक है, तो कुछ और बातें कि ये जो पेपर होगा वो ऑनलाइन और ऑफलाइन दोनों होगा, लेकिन मैं आप लोगों को बोलूँगा कि आप ऑफलाइन ज़्यादा से ज़्यादा पेपर दें। दूसरी बात है कि ऑनलाइन में क्या होता है कि टाइम अगर आप ऑनलाइन दें तो आप यह कोशिश करें कि थोड़ा कम टाइम में क्वेश्चंस को सॉल्व करने का प्रयास करें, क्योंकि ऑफलाइन पेपर के अंदर क्या करना होता है, आपको ये मार्क करना होता है, ठीक है। लेकिन ऑनलाइन पेपर में तो क्या करना होता है, जैसे आप क्लिक करेंगे वो मार्क हो जाएगा। तो ये भी जो टाइम है ना, दस पंद्रह मिनट का जो टाइम है, ये भी वहाँ पर क्रूशियल हो सकता है। देखिए एग्जाम जितना बड़ा होता है, जितना वास्ट होता है उतनी वहाँ पर छोटी छोटी चीज़ों को आपको देखना पड़ता है, एकदम छोटी से छोटी चीज़ों को आपको गहराइयों तक को देखना पड़ता है, एग्जाम के पैटर्न को देखना पड़ता है। तो इसलिए मैं बोलूँगा कि आप सभी लोग ऑफलाइन देने का प्रयास करें। ऐसे अगर कोई पॉसिबिलिटी ना हो, जैसे, जैसे कि आप दिल्ली में हो तो आप लोग ऑनलाइन भी दे सकते हो, उसके लिए कोई दिक्कत नहीं है। दूसरी बात कि यह जो पेपर होगा ये बाइलिंगुअल होगा, it means कि यह हिंदी में भी होगा और इंग्लिश में भी होगा, और बाइलिंगुअल के साथ साथ इसके इस पेपर में आपको डिटेल्ड एक्सप्लेनेशन भी दिया जाएगा। और सबसे महत्वपूर्ण बात यह है कि यह सभी अभ्यर्थियों के लिए बिल्कुल निःशुल्क है, एक भी रुपये का चार्ज नहीं है, कोई भी हिडन चार्ज नहीं है। आपको बस क्या करना है कि अपने जो डिटेल नंबर दिए गए हैं उन नंबर्स पे कॉल करके अपना रजिस्ट्रेशन कराना है, वो भी बिल्कुल निःशुल्क है रजिस्ट्रेशन, उसमें भी किसी प्रकार की चार्जेस नहीं है, ठीक है। तो यह बाइलिंगुअल पेपर होगा और उन बाइलिंगुअल पेपर का जो एक्सप्लेनेशन होगा वो भी बाइलिंगुअल होगा, वो हिंदी और इंग्लिश दोनों में दिया रहेगा। तो आपके पास एक अच्छे अमाउंट में अच्छे क्वेश्चंस जो कि बिल्कुल एग्जाम के बेस्ट क्वेश्चंस हैं वो आपको मिलेंगे। इसके बाद कुछ और बातों के ऊपर चर्चा करते हैं कि जो टेस्ट का शेड्यूल है वो क्या है। तो देखिए टेस्ट स्टार्ट हो रहा है कब से, तो ट्वेंटी सेवेंथ ऑफ फरवरी से स्टार्ट हो रहा है। संडे का दिन है, आप इस दिन से आपका टेस्ट स्टार्ट हो रहा है। और ये जो एंड हो रहा है वो एंड कब हो रहा है, तो देखेंगे सेवनटीन्थ ऑफ अप्रैल में, ठीक है, अप्रैल में एंड हो रहा है। और स्टार्ट कब से हो रहा है, फरवरी से। तो देखो सेवनटीन्थ अप्रैल को आपने टेस्ट दिया, इसके बाद एक वीक का आपको रेस्ट मिला, क्योंकि होता क्या है रेस्ट इसलिए हमने इसके बाद एक वीक इसलिए छोड़ दिया है क्योंकि कुछ कुछ छोटे छोटे पॉइंट्स होते हैं जो कि लास्ट टाइम में सभी अभ्यर्थियों को देखना पड़ता है। वो सभी स्टूडेंट्स का अलग अलग होता है, आपका कुछ और हो सकता है, आपके किसी मित्र का कुछ और हो सकता है कि उस पॉइंट के ऊपर आपको लास्ट में रिवाइज करना होता है। तो इसलिए हमने एक पूरे वीक का पूरा टाइम छोड़ दिया। तो सेवनटीन तक आप लोग प्रिपेयर हो जाएंगे और फिर थर्टीथ अप्रैल को, तीस अप्रैल जो कि मेन डे है, जो कि आपके सफलता का दिन साबित होने वाला है, उस दिन के लिए आप निश्चित रूप से प्रिपेयर होंगे, ठीक है। इसके बाद हम लोग आगे देखें कि अभी क्या करना चाहिए, अभी अभ्यर्थियों को करना क्या चाहिए। तो सबसे पहली बात कि practice, practice is the key to success. Practice क्या है, आपको सफलता दिलाएगा। जितना ज़्यादा प्रयास करेंगे उतनी ज़्यादा आपके सफलता के चांसेस होंगे। दूसरी बात, रिवीजन is solution. जितना ज़्यादा आप रिवाइज करेंगे, क्योंकि देखिए होता क्या है, अब आप इधर उधर की बातों में ना जाएं कि ये बुक पढ़ लें, वो बुक पढ़ लें, ये चीज़ कर लें, वो चीज़ कर लें। आपको अब नया बस एक ही चीज़ पढ़ना है, वो है आपका करंट अफेयर्स, बस यही चीज़ पढ़ना है। अदरवाइज आपने, अगर आप एक सीरियस अभ्यर्थी हैं तो आपने अपने सिलेबस को अच्छे तरीके से कवर कर लिया होगा, और जब आपने सिलेबस को कवर कर लिया है अच्छे तरीके से तो आपने शॉर्ट नोट्स भी बना लिया होगा, निश्चित रूप से ऐसा मेरा मानना है। और आपका जो शॉर्ट नोट्स होगा वही शॉर्ट नोट्स आपके एग्जाम के दिन तक आप उसको बार-बार रिवाइज करते रहे, मल्टीपल रिवीजन, उससे भी ज़्यादा रिवीजन, जितना टाइम आप रिवीजन कर सकते हैं उतना ज़्यादा आपके लिए बेहतर साबित होने वाला है। तो अभी जो पढ़ना है वो सिर्फ और सिर्फ आपको करंट अफेयर्स पढ़ना है, और वो भी बहुत ज़्यादा दिन तक नहीं। मैं मैक्सिमम आपको बोलूँगा कि फिफ्टींथ मार्च या मैक्सिमम आप जाएंगे तो थर्टीथ मार्च, अगर आप बिल्कुल भी चाहते हैं कि नहीं बिल्कुल मैं सेफ साइड में रहूं, तो मैक्सिमम आप 30 मार्च तक का करंट अफेयर्स पढ़ेंगे। और मैं हमेशा से इस बात को बोलता रहा हूं कि करंट अफेयर्स को डेली बेसिस पे पढ़ना चाहिए, तो 30 मार्च तक का, और आप आधा एक घंटा देंगे तो करंट अफेयर्स आपका कवर अप हो जाएगा। तो 30 मार्च तक का करंट अफेयर्स आपको पढ़ना है। और लास्ट में कई बार अभ्यर्थी ये भी पूछते हैं कि कब तक का लास्ट में करंट अफेयर्स पढ़ना चाहिए, तो मैं आपको सजेस्ट करना चाहूँगा कि कम से कम आप जून से लेकर, जून से लेकर और आप प-, 30 मार्च तक का पढ़ें। उससे पहले का अगर आपने पढ़ा हुआ तो वेल एंड गुड, लेकिन जून से लेकर मार्च तक पढ़ेंगे, क्योंकि मैंने एक, अ, स्टैटिस्टिक्स भी दिया था आप लोगों के सामने, एक, अ, चार्ट भी बताया था कि किस साल में किस तरीके से प्र-, प्रश्न करंट अफेयर्स के पूछे गए हैं। जो सबसे महत्वपूर्ण मंथ होता है वो लास्ट का, जैसे अभी अप्रैल में एग्जाम है तो जनवरी का, नवंबर का, दिसंबर का या म-, फरवरी का, ये जो 3-4 मंथ होते हैं ये काफ़ी महत्वपूर्ण होते हैं, तो इसलिए सारे मंथ को पढ़ें। लेकिन मैं कौन-कौन से मंथ की बात कर रहा हूँ आप ध्यान से देखेंगे, कम से कम दिसंबर, दिसंबर, जनवरी और फरवरी, ठीक है, और अगर फिफ्टींथ मार्च तक कर पाए तो ये 4 मंथ का जो करंट अफेयर्स है ना, ये बहुत ही फोकस्ड होकर पढ़े, जिससे क्या होगा कि आपके क्वेश्चंस के छूटने की संभावना नहीं रहेगी। ले-, लेकिन मैं, मैं ये बिल्कुल भी नहीं बोल रहा हूँ कि उसके पहले का नहीं पढ़े, पढ़ें, लेकिन एक होता है ना कि स्पेशल फोकस कहाँ पे दें, तो ये स्पेशल फोकस जो है, इस स्पेशल फोकस का ये 4 मंथ होगा, ठीक है। इसके बाद कुछ और चीज़ों की बात करते हैं कि है क्या प्रयास। तो सिंसियर स्टूडेंट्स, जो भी सिंसियर स्टूडेंट्स हैं उन सिंसियर स्टूडेंट्स को एक्सेस करने के लिए ये आपका पेपर है, ये आपका इनिशिएटिव है। आप सभी के लिए काफ़ी ज़्यादा क्या होगा, मोटिवेटिंग होगा, आप सभी के लिए काफ़ी ज़्यादा फ्रूटफुल होगा। और दूसरी बात है कि आप इससे क्या सीख सकते हैं, तो देखिए होता क्या है कि कई बार आप क्या करते हैं कि कै-, कैसे मिस्टेक्स कैसे होते हैं, सो मैं बताता हूँ एक अभ्यर्थी के तौर पर कि किस किस प्रकार के मिस्टेक्स हो सकते हैं। कई बार क्या होता है कि आप जब, अ, इन चीज़ों को, बबल को कलर कर रहे होते हैं, तो बबल को कलर करने के क्रम में होता क्या है कि आपने 92 नंबर क्वेश्चन बनाया और 93 में कलर कर दिया, ये भी समस्या होती है। तो ये कैसे इरेडिकेट होगा, कैसे ये सॉल्व होगा, ये सॉल्व होगा प्रैक्टिस करने से। और भी कई बार होता है कि आपने सही प्रश्न बनाया और प्र-, बनाने, प्रश्न को बनाने के बाद फिर से क्या होता है कि आप जब दोबारा देखते हैं तो आपका थोड़ा सा कॉन्फिडेंस जो है डोल जाता है, लगता है कि नहीं गलत बनाया या सही बनाया। तो ये चीज़ें कैसे सही होंगी, मुझे जहां तक लगता है कि सारे अभ्यर्थियों का, कुछ को छोड़कर जो एक्सेप्शंस आर ऑलवेज there, लेकिन मैक्सिमम अभ्यर्थियों का क्या होता है कि 2-3 क्वेश्चन तो आते हुए भी गलत हो जाता है, या मोर देन that, कभी-कभी 4-5 क्वेश्चन ऐसा होता है कि आपको पता था, आप जब दोबारा कलर करने गए कई बार तो उस समय वो प्रश्न गलत हो गया। कई बार ऐसा भी हुआ है अभ्यर्थियों के साथ कि उन्होंने पूरा बना लिया, और जब कलर करने गए तो टाइम खत्म हो गया। तो टाइम मैनेजमेंट आप सीख सकते हैं। तो क्या क्या सीखेंगे आप? मिस्टेक्स को अवॉइड करना सीखेंगे। दूसरी बात, आप अपने वीक एरियाज को जान पाएंगे कि कौन-कौन से आपके वीक एरियाज हैं। लाइक कि हिस्ट्री के अंदर हो सकता है कि किसी का मॉडर्न अच्छा हो, एंशिएंट में वो थोड़ा उतना फोकस नहीं करा हो, या कोई भी साइंस, कई बार ऐसा होता है कि साइंस पर हम लोग बहुत लास्ट में फोकस करते हैं। कई बार ऐसा होता है कि करंट अफेयर्स हम लोग सोचते हैं कि कभी जब एग्जाम का टाइम आएगा उस समय पढ़े, और क्या होता है कि पीछे, पीछे का जो करंट होता है वो आपका छूट जाता है। तो आपको वीक एरियाज पता चलेगा कि कौन-कौन से कमजोर एरियाज हैं, कौन-कौन से एरियाज हैं जिसके ऊपर आपको फोकस करना है, और जिन एरियाज आपको पता चल जाए उनका मैं आपको एक सजेस्ट करूंगा कि एक पतला सा पॉइंटर्स के रूप में उनके नोट्स बना ले, पॉइंटर्स के रूप में कि इन इन एरियाज के ऊपर वर्क करना है, ठीक है। और इससे क्या होगा कि आपका जो टारगेटेड प्रिपरेशन है, क्योंकि अभी आपके लिए क्या है, अभी बस एक ही लक्ष्य है, वो है थर्टीथ ऑफ अप्रैल। अगर तीस अप्रैल को आपने ये जो पूरा, अ, मैकेनिज्म है इसको फॉलो कर लिया तो निश्चित रूप से आपकी सफलता कहीं नहीं जाने वाली है। तो आपका टारगेट बिल्कुल वही होना चाहिए जहां पर कि आप चीजों को थर्ट, अ, तीस अप्रैल के लिए सही कर पाए, ठीक है। तो इसके लिए आप टारगेटेड प्रिपरेशन को इंश्योर कर सकते हैं। और ये कैसे होगा, तो ये होगा प्रैक्टिस के हेल्प से। और प्रैक्टिस कहां पे हो रहा है, तो prayas initiative के द्वारा, perfection IAS के द्वारा हो रहा है। और आप सभी लोग ज़्यादा से ज़्यादा संख्या में जुड़े, आप सभी लोग अपने दोस्तों को भी बता सकते हैं, जिससे कि अब हम लोग इसका एक रैंकिंग भी निकालेंगे। आगे के स्लाइड्स में मैं आपको बताऊंगा कि क्या-क्या हम लोग करने वाले हैं। दूसरी बात है कि रजिस्ट्रेशन के लिए क्या है कि जो भी गिवन नंबर है आप उस पर रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं, कोई भी चार्जेस नहीं है, ठीक है। आपको वेबसाइट के ऊपर भी लिंक एक दो दिन में एक्टिव हो जाएगा, आप उसके, उसके द्वारा भी कर सकते हैं। No charges, the important thing is कि कोई भी चार्जेस नहीं है, ठीक है। और आपको बस यही मैं बोलूँगा कि आपने रजिस्ट्रेशन कराने के बाद आप लोग अपने अटेंडेंस जरूर इंश्योर करें। हम लोग आपके लिए आगे आने का प्रयास कर रहे हैं, आपके लिए एक इन्वायरमेंट क्रिएट करने का प्रयास कर रहे हैं। आप लोग भी ऐसा नहीं कि बस रजिस्ट्रेशन करा लिया फिर आए नहीं, क्योंकि जितना ज़्यादा संख्या में आप देंगे हमारा, हमें अरेंजमेंट भी उतनी ज़्यादा संख्या में करनी होगी। तो आप सभी लोग आए, अगर आपने रजिस्ट्रेशन कराया तो बस मैं यही सजेस्ट करूँगा, आप लोग से गुजारिश भी करूँगा कि आप लोग अगर रजिस्ट्रेशन करा रहे हैं तो बिल्कुल आप आए, टेस्ट दें, निश्चित रूप से आपको एक, अ, मोटिवेशन मिलेगा, निश्चित रूप से आपको अच्छा लगेगा, ठीक है। और लार्जर स्केल पे हो रहा है, मैंने बताया आपको लार्जर स्केल पे हो रहा है, बहुत ज़्यादा से ज़्यादा संख्या में, अ, लोग आ रहे हैं, जुड़ रहे हैं, ठीक है। और मतलब प्रायर रजिस्ट्रेशन अगर आप लोग करा लेते हैं तो सही है, लेकिन ऐसा भी नहीं है कि बिल्कुल अगर कोई एक आध ऐसे स्टूडेंट्स होते हैं जो कि पहले नहीं रजिस्ट्रेशन करा पाते तो हम लोग उस समय भी कंसीडर करेंगे। लेकिन मैं आप लोगों को सजेस्ट करूंगा कि आप लोग पहले रजिस्ट्रेशन करा लें, that will be beneficial, right. आगे बढ़ते हैं कुछ और चीज़ों को। तो टेस्ट सेंटर अभी मैंने बताया कि टिल now अभी हमने तीन टेस्ट सेंटर्स दिया, कौन कौन सा, पटना सेंटर हो गया, गया सेंटर और मुजफ्फरपुर सेंटर। इसके अलावा भी सेंटर्स हम लोग ऐड करेंगे as for your requirement, as for आपके सजेशंस हम लोग ऐड करेंगे। बट टिल now हमारे पास कुमार टावर बोरिंग रोड का जो हमारा सेंटर है वो, जीडी पब्लिक स्कूल आपको गया के अंदर, और हमारा शकुंतला कॉम्प्लेक्स जो है वो मुजफ्फरपुर के अंदर, ये अभी तीन सेंटर्स हैं, अभी आ, कुछ दिनों में कुछ और सेंटर्स ऐड होंगे, ठीक है। आगे बढ़ते कुछ और चीज़ों को देखते हैं। Rank list, the most important thing, सबसे महत्वपूर्ण चीज़ क्या है, रैंक लिस्ट प्रोवाइड करा जाएगा। आप अपने आप को चेक कर सकते हैं कि आप इस पूरे आ, जो स्टूडेंट फ्रेटर्निटी है, उस पूरे जो स्टूडेंट की कम्युनिटी है, उस कम्युनिटी में आप कहाँ पे हैं, ठीक है। तो रैंक लिस्ट प्रोवाइड कराया जाएगा, ठीक है, आप खुद का असेसमेंट कर सकते हैं इसमें। दूसरी बात, आ, हमारे ऑफिशियल वेबसाइट्स पे जो perfection IAS डॉट कॉम है वहाँ पे आपको मिल जाएगा और हमारे टेलीग्राम चैनल के ऊपर भी मिलेगा। टेस्ट जो कंडक्ट होगा वो 12 से 2, क्योंकि बीपीएससी भी इसी समय टेस्ट लेती है तो हम लोग भी 12 से 2 करेंगे। और आपको मैं ज़रूर बताऊंगा कि, बताना चाहूँगा कि इस टेस्ट के समय आपको बिल्कुल वही माहौल मिलेगा जो माहौल आपको एग्जाम के अंदर मिलता है, ठीक है। तो आप लोग ज़्यादा से ज़्यादा लोग आएँ और जुड़े। दो बजे सबमिशन करना है ऑनलाइन मोड में। इसके बाद देखिए ऑनलाइन मोड में क्या होता है कि कभी-कभी ऐसा होता है कि बाद में भी अभ्यर्थी देते हैं, तो मैं आपको बिल्कुल क्रिस्टल क्लियर यहाँ पर करना चाहता हूँ कि जो 12 से 2 ऑनलाइन में देगा हम लोग उसी की रैंक लिस्ट जारी करेंगे। 12 से 2 के बाद जो भी ऑनलाइन टेस्ट देगा हम उसकी रैंक लिस्ट नहीं जारी करेंगे, क्योंकि एक दिन संडे के दिन सभी को छुट्टी रहती है। संडे का दिन आप निकाल सकते हैं, अपने प्रिपरेशन के लिए निकाल सकते हैं, आगे के लाइफ को बेहतर बनाने के लिए निकाल सकते हैं। तो यह जो दिन होगा 12 से 2, आप ऑनलाइन में भी अगर आप 2 बजे के बाद सबमिट करेंगे तो we will not accept in your in rank list, right. बात समझ पा रहे हैं आप लोग। इसके बाद कुछ और चीज़ें जिसके ऊपर डिस्कस करना है, तो सिक्स मॉक टेस्ट पेपर होगा, उसका डेट भी मैं आपको बता चुका हूँ, डिटेल एक्सप्लेनेशन होगा, इंपॉर्टेंट टॉपिक्स लिए जाएंगे जिस तरीके से आप देख रहे हैं यहाँ पर इसी तरीके का रहेगा, और वही जिस तरीके जो जो इंपॉर्टेंट सेक्शंस बीपीएससी में पूछे जाते हैं वो रहेगा। और मैंने पहले भी बोला है कि टेस्ट जो होगा वो स्ट्रिक्टली बीपीएससी के पैटर्न पे आधारित होगा। समझ पा रहे हैं आप लोग बात, ठीक है। कुछ इंस्ट्रक्शन है ऑनलाइन मोड के स्टूडेंट्स के लिए, ठीक है। आपको करना क्या है, ऐप डाउनलोड करना है, perfection IAS ऐप आप आ, आ, ये प्ले स्टोर से डाउनलोड कर सकते हैं। वहाँ पर आप टेस्ट सेक्शन में जाएंगे जहाँ पर लिखा होगा प्रयास, ठीक है, प्रयास लिखा होगा, उस टेस्ट सेक्शन में जाएंगे और डायरेक्टली आपको क्या करना है, वहाँ पर जो टेस्ट का टाइम होगा उस समय आप टेस्ट दे सकते हैं। और मैंने वहाँ पर थोड़ा सा किया है कि वन आवर फिफ्टी मिनट्स रखा है, आप लोग वन आवर फिफ्टी मिनट्स में टेस्ट को सबमिट करने का प्रयास करेंगे, ठीक है। आप लोग को पता है ये तो सबसे इंपॉर्टेंट चीज़, तीस अप्रैल को एग्जाम है, तीस अप्रैल तीस अप्रैल को एग्जाम है और आप लोग को पहले ही पता है कि कौन कौन से इंपॉर्टेंट सेक्शंस है, लाइक कि history, general science, current affairs, Bihar special, इन सभी को आपको आ, ये सारे चीज़ों के ऊपर ज़्यादा फोकस करना है। आपको डिस्क्रिप्शन लिस्ट लिंक के अंदर आपको आ, कहाँ पे रजिस्ट्रेशन करना है सब कुछ दे दिया जाएगा, है ना। हमारे ऑफिशियल चैनल का भी लिंक आपको दे दिया जाएगा, ठीक है। और मैं आपको यह जरूर बोलना चाहूँगा कि यह फर्स्ट टाइम हो रहा है बीपीएससी के इतिहास में जब एक ओपन मॉक टेस्ट इतने बड़े स्तर पर आयोजित किया जा रहा है। और मैं आप सभी स्टूडेंट कम्युनिटी को यह बोलना चाहूँगा कि आप लोग जुड़े, perfection IAS हमेशा आप सभी के साथ है। आप सभी के सफलता के लिए हम लोग लगातार प्रयासरत हैं। आशा करता हूं कि आप सभी लोग सफल होंगे। मिलते हैं नेक्स्ट किसी वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर, हैप्पी प्रिपरेशन, खूब करें, खूब अच्छा करें। जय हिंद।